तो आज के इस वीडियो में 12 एक cartridge देख सकते हैं स्क्रीन पर है, पूरे इससे संबंधित प्रॉब्लम, किस पार्ट के खराबी से क्या प्रॉब्लम आएंगे वो सॉल्यूशन करने वाले हैं। आपके पास अठासी एक cartridge है, बारह एक cartridge है, कोई भी ब्रदर का हो, एचपी का हो, कोई भी cartridge है उसमें ये प्रॉब्लम आती है तो आप वहां सॉल्व कर सकते हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहला जो है vertical line, देखिए vertical line लंबा ऐसा vertical line आएगा। तो ये अगर समस्या आना शुरू कर गया तो आपको क्या करनी है, एक छोटा सा कार्य करना है, ये वाइपर ब्लेड बदल देनी है। ओके, वीडियो को लास्ट तक जरूर बने रहें। अगर इस चैनल पर पहली बार पधारे हैं तो सब्सक्राइब कर लें। चलिए हमारा पहला प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। सेकंड जो हमारा प्रॉब्लम है वो है horizontal line, ब्लैक कलर का आएगा, याद रहे ऐसा ये आपको दिखा रहा हूँ, ये ब्लैक रहेगा, हल्का पतला सा या व्हाइट टाइप का हल्का आएगा। ये पूरा जो है ब्लैक horizontal line आएगा। तो इसको कैसे सॉल्व करें, कुछ नहीं करनी है दोस्तों, आपको बस हमारे चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करनी है और रेगुलर विजिट करनी है। कम से कम 300 से प्लस हमारे चैनल पर वीडियोज प्रिंटर संबंधित अपलोड कर दिए गए हैं, जिसमें आपका अनबॉक्सिंग से संबंधित, मोबाइल प्रिंटर, कंप्यूटर संबंधित बहुत सारे वीडियो होते हैं। चलिए इसके लिए देर न करते हुए शुरू करते हैं। छोटा सा कार्य करना है, पीसीआर ओके और ड्रम। पीसीआर आप लोग देख चुके होंगे, देखिए पीसीआर है इसे, और ड्रम जो हमारा होता है, आपको पूरा आज इस वीडियो में पूरा निचोड़ बताऊंगा। ये देखिए हमारा क्या है, पीसीआर है, और ये हमारा ड्रम हो गया, पीसीआर हमारा हो गया, ये हमारा ड्रम हो गया। दोनों को बदल दें सही हो जाएगा। ये horizontal line आ रहा है तब और भी पार्ट्स को जरूर चेक कर लें। चलिए उसके बाद अगर हमारा अगला नेक्स्ट प्रॉब्लम देख सकते हैं, इस टाइप का देखिए आ रहा है, ये हल्का हल्का ब्लैक ब्लैक कलर का, तो इसमें भी आपको बता दूं कि पीसीआर ही बदलनी पड़ती है। इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आपसे रिक्वेस्ट है कि कम से कम एक लाख लाइक हमें चाहिए। ओके चलिए उसके बाद आपको कुछ और भी फॉल्ट दिखाने वाला हूं। ये ब्लैक कलर का देख सकते हैं स्क्रीन पर, ओके देख सकते हैं ये चौला सा पट्टी, ये horizontal भी हो सकता है, हो सकता है और vertical भी। घबराने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है, इसका भी सॉल्यूशन आपको बताऊंगा। इसमें क्या करनी है आपको, सबसे पहले ड्रम चेक कर लेनी है। ओके ड्रम चेक कर लेने के बाद आपको क्या करना है, वाइपर ब्लेड जहां पे रहता है देख सकते हैं, आपको दिखा दूं, एक cartridge मेरे पास खुला हुआ है, यहाँ पर इसका गार्बेज सेक्शन है, इसे कैसे खोलेंगे देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में उसका वीडियो दे दिया गया, पूरे पार्ट्स को खोलने का, असेंबल करने का। ओके तो यहाँ से गार्बेज निकाल दें और ड्रम को चेक कर लें। इसके बाद आपकी समस्या लगभग सॉल्व हो जाएगी। वीडियो को लास्ट तक जरूर बने रहें। चलिए अगर नेक्स्ट हमारा जो प्रॉब्लम आने वाला है वो बहुत ही कॉमन है। कभी कभार क्या होता है कि हम प्रिंट करते हैं लेकिन प्रिंट पर पाउडर ज़्यादा आना शुरू करता है, तो वो पाउडर क्यों आता है जो आपको बता दूं। ये देख सकते हैं हमारे पास मैग्नेट है, मैग्नेट के नीचे डी ब्लेड लगे रहते हैं। क्या रहते हैं, डी ब्लेड। देखिए ये डी ब्लेड है, ये क्या होता है खराब हो जाता है, जिसके कारण कहीं ना कहीं से पाउडर इस पर आता है, क्योंकि डी ब्लेड का काम क्या है, मैग्नेट को साफ करना, उस पर उचित मात्रा में क्या करना, आपको पाउडर देना।
तो चलिए ये समस्या हमारा सॉल्व होते जा रहा है और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। नेक्स्ट जो हमारा है light print या ब्लैंक प्रिंट, हल्का जो होता है, जो light print होता है वो, तो light print के पीछे क्या कारण है, ब्लैंक अगर प्रिंट हो रहा है वो भी वीडियो में बता, बताने जा रहा हूँ। सबसे पहले light print को क्लियर करेंगे, उसमें क्या करना है, मैग्नेट को चेंज करनी है। देख सकते हैं, आपको दिखा दूँ, हल्का धुंधला आ रहा है, एकदम प्रिंट आ रहा है लेकिन हल्का, क्योंकि इस पर जो है जो कोटिंग किया रहता है उस पर हमारा जो पाउडर है आ नहीं पाता है, ये घिसने के कारण घिस जाता है तो वो डैमेज हो जाता है। अक्सर डैमेज जो है बेकार हो जाता है। उसे कैसे चेक करेंगे, कुछ घबराने की आवश्यकता नहीं है, आपको इस वीडियो में ज़रूर बताऊंगा। देखिए वो क्या होता है कि हमारा जब घिस जाता है तो हल्का इस पर देख सकते हैं डॉट डॉट लाइन ज़्यादा हो जाता है, ये हल्का घिसा हुआ दिखना शुरू करता है, तब इसे बदल लें या आप ड्रम वाइपर ब्लेड वगैरह भी चेक कर लें, इसके कारण भी आते रहते हैं। अगर वाइट vertical line आ रहा है, मतलब प्रिंट हो रहा है लेकिन बीच में गायब हो जा रहा है, कहीं गायब हो जा रहा है, तो उसमें क्या होता है, हमारा टोनर खत्म हो जाता है। टोनर तो आप लोग जानते ही होंगे, टोनर मतलब पाउडर जो हम लोग क्या करते हैं रिफिलिंग में प्रयोग करते हैं। देख सकते हैं, आपको स्क्रीन पर दिखा दूं, ये टोनर हमारा है। ये भी होता है या स्कैनर वगैरह में प्रॉब्लम आ जाता है, उस कारण भी ये होते रहता है। अगर आपका टोनर ख़त्म हो गया तो उसे तीन चार बार हिला दें, जो आपका ड्रम है, जो ये आपका बारह एक कार्टेज है, इसे हिला दें और फिर से यूज कर सकते हैं। दस बारह प्रिंट हो जाएगा, इमरजेंसी के लिए बता रहा हूँ। ओके, उसके बाद जो हमारा वाइट vertical line क्लियर हो गया। अगर हमारा क्या है फुल ब्लैक, पूरा पेज काला आ रहा है पूरा, जैसे सपोज कीजिए ये, ये पेज एक हो गया, पूरा में काला आ रहा है, कुछ नहीं करनी है दोस्तों, छोटा सा कार्य करना है आपको। ये जो हमारा पीसीआर है इसे चेक कर लेनी है। पीसीआर क्या होता है, घिस जाता है, घिसने के कारण ये समस्याएं आते रहती है, इस टाइप का हो जाता है, देख सकते हैं। ओके, ये नया वाला है, घिसने के कारण ये डैमेज हो जाता है। चलिए नेक्स्ट जो हमारा प्रॉब्लम है, लेकिन आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको किसी प्रकार का प्रॉब्लम है तो ज़रूर कमेंट करें, कमेंट के माध्यम से ही वीडियो बनाया जा रहा है। ओके, चलिए नेक्स्ट जो हमारा है सरफेस ब्लैक। सरफेस ब्लैक का मतलब क्या, मतलब यहाँ फोटो कॉपी की है लेकिन इसके पीछे काला आ जा रहा है, काला धब्बा धब्बा सा या चौला लंबा, तब कुछ नहीं करना है दोस्तों, आपको पीसीआर चेक करनी है। ओके, वाइपर ब्लेड चेक करनी है, ये दोनों चेक करनी है, ड्रम भी थोड़ा चेक कर ले। चलिए उसके बाद क्या होता है कि पेज पे स्पॉट है ना, हल्का हल्का यहाँ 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 इस टाइप का क्या आता है डॉट आना शुरू करता है, तो इसमें ड्रम का ही प्रॉब्लम रहता है। अगर चार पाँच छः सात आठ है ना इस टाइप से डॉट है तो आप क्या करें, चेक कर ले, आपको क्या करनी है ड्रम। अगर सात से नौ डॉट है ओके, तो आप ड्रम पीसीआर दोनों चेक कर ले, मैग्नेटिक रॉड भी चेक कर लें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें।
आपको ये वीडियो कैसा लग रहा है कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं ताकि हम मोटिवेट होएं और आपके लिए अच्छे अच्छे वीडियो अपलोड करते रहें। देखिए जो हमारा टोनर है, एक, एक कस्टमर का प्रॉब्लम आ चुका था, वो बहुत टोनर बदले बट उनका प्रिंट सही नहीं आ रहा था। क्या था उसमें कारण कि वो टोनर जो है बारह ए का है, वही यूज करना है, दूसरा नहीं करनी है। समझ में आ रहा है दोस्तों? अगर समझ में आ रहा है तो एक कमेंट ज़रूर करें। फिर नेक्स्ट अगर प्रॉब्लम की बात करूं तो बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है, वो हमारा है लेफ्ट राइट या बोथ साइड है ना, बादल की तरह जैसे होता है ना इस टाइप से, ये यहाँ यहाँ बादल की तरह आना शुरू कर गया। कुछ नहीं करना है दोस्तों, आपको क्या करना है, वो जो बुश होता है, आपको बुश दिखा दूं, ये ये कहाँ लगा रहता है, मैग्नेट में दोनों साइड में लगे रहते हैं। मैग्नेट जो हमारा होता है बहुत ही कॉमन चीज़ है। देखिए यहाँ पर इसके बिना प्रिंट होगा नहीं, दोनों साइड में क्या करते हैं, मैग्नेट का काम है ये ड्रम को नहीं सटने देना। ड्रम जो हमारा होता है, आपको दिखा दूं, ये ड्रम जो हमारा है इन दोनों के बीच डिस्टेंस लाना इसका काम है। तो ये घिसने के कारण, टूटने के कारण ऐसा होते रहता है। लेफ्ट राइट में क्या होता है कि हल्का बादल की तरह आते रहता है। अगर इस प्रकार की समस्या है तो कमेंट करें, वीडियो को लास्ट तक जरूर बने रहे। अगर किसी प्रकार का और भी इस वीडियो के माध्यम से नहीं सॉल्व हो पाया प्रॉब्लम तो ज़रूर कमेंट कर दें, ताकि आपके लिए कुछ अपडेट वीडियो बनाता रहूं। कभी कभार क्या होता है पेपर जैम, लगभग आपको 20 फॉल्ट इसमें बताने वाला हूं। पेपर जैम की समस्या आता है कहाँ, कार्टेज में। कुछ नहीं करना दोस्तों, आपको जो सिलिकॉन ऑयल ओके या पीसीआर ड्रम जो होता है ना, आपको एग्जाम्पल्स के साथ बताने वाला हूं आज। ये वीडियो बहुत ही खास होने वाला है। देखिए यहाँ पर जो हमारा पीसीआर लगता है, ओके, जैसे मैं एग्जांपल से दिखा दूं, यहाँ देख सकते तो यहाँ पर जो पीसीआर का जो यहाँ देख सकते हैं हिस्सा, यहाँ पर ये दोनों हिस्सा में क्या करनी है आपको, और ये हिस्सा में सिलिकॉन ऑयल लगानी है। मार्केट में अवेलेबल हो जाती है। अगर सिलिकॉन ऑयल नहीं है तो इसके जगह पर नारियल का तेल वगैरह है, हल्का मात्रा में, ऐसा नहीं उसको डुबा देना, एकदम हल्का हल्का मतलब एकदम थोड़ा सा सलाई के कांटी पर थोड़ी ले लेनी है या स्क्रू ड्राइवर पर थोड़ा सा उसको हल्का हल्का लगा दीजिए, बहुत ही अच्छा मूव करना शुरू कर देगा। नेक्स्ट अगर प्रॉब्लम की बात करूं तो पेपर, बहुत सारे सब्सक्राइबर्स ने कमेंट किया कि सर कौन सा पेपर यूज करूं। देखिए हर कंपनी का लगभग अपनी अपनी क्राइटेरिया है, अपनी अपनी फैसिलिटी है। अब आपको सोचनी है कौन सा पेपर यूज करूं। देखिए एक्चुअली मैं बताऊं, मेरे एक्सपीरियंस के माध्यम से जो आप लोग कमेंट करते हैं बहुत ही अच्छा करते हैं। पचहत्तर जी एस एम जो भी पेपर है पचहत्तर जी एस एम का है, यूज कीजिए, बहुत अच्छा है। क्योंकि पेपर जैम की समस्या उस जो हम लोग यूज करते हैं कम जीएसएम का, उसके कारण होता है। ठंडा के मौसम में, बरसात के मौसम में क्या करते हैं, यह समस्या आते रहता है। चलिए और नेक्स्ट अगर बरसात की बात चर्चा करूं तो थोड़ा सा उसमें डिटेल्स बता दूं। अगर आपका रेनी सीजन है या विंटर सीजन है, इसमें आपका कार्टेज जो है बहुत ही ड्रम खराब होता है, उस ड्रम को फेंके नहीं, रखे रहें, उसको गर्मी के मौसम में प्रयोग कर सकते हैं। और अगर सौ वाट का बल्ब है तो थोड़ा सा डिस्टेंस बनाकर या वाइट वाला जो सी एफ एल बल्ब होता है थोड़ा डिस्टेंस बनाकर उसको हीट करें, मूव करके। ओके, जैसे मान लीजिए एक बल्ब है, वहाँ पर इस टाइप से करके हीट हल्का हल्का कर दे, ज़्यादा नहीं हल्का, तो वो क्या करता है, कार्य करना शुरू करता है। तो दोस्तों ये बता दिया मैंने। नेक्स्ट अगर टोनर की बात करूं तो टोनर तो बता चुका हूं कि टोनर आपको एक अच्छा सा यूज करना, ज़्यादा लोकल नहीं प्रयोग करनी है, क्योंकि सस्ता के पीछे बहुत सारे लोग चलते हैं जो अच्छा नहीं है, ज़्यादा सस्ता के पीछे ना रहें क्योंकि वो खतरनाक हो सकता है। चलिए उसके बाद अगर कार्टेज क्या हो रहा है, आवाज़ उसमें कर रहे हैं, माने साउंड वगैरह हल्का खर खर खुर, तो उसमें पार्ट्स को ज़रूर चेक कर लें। पार्ट्स चेक करना बहुत ही ज़रूरी होता है दोस्तों। उसके बाद एक प्रॉब्लम और आती है वाइट प्रिंट। हम क्या करते हैं, पूरा वाइट प्रिंट आता है, तो उस समय हम आपको समस्या बता दूं, ये जो हमारा टोनर स्प्रिंग होता है ये ये नहीं लगाने के कारण होता है। और दूसरा आपको बता दूं कि जो आपका मैग्नेट होता है वो देख देख सकते हैं, ये मैग्नेट, इसमें एक स्प्रिंग रहता है। आपको दिखा दूं लाइव एकदम फुल्ली वीडियो जो है लाइव और डिटेल्स के साथ बनाया जा रहा है। देखिए यहाँ पर यह स्प्रिंग रहता है, क्योंकि ये स्प्रिंग अगर टूट गया तो क्या होगा, ये काम नहीं करेगा। जैसे मेरा टूटा हुआ है तो आपको क्या करनी, इसे फेंकने की आवश्यकता नहीं, कॉस्टली आते हैं। तो आपको देखिए इसमें क्या रहता है, मैग्नेट रहता है, इसलिए इसका नाम है मैग्नेटिक रॉड। आपको क्या करना है, पुराना जो है जो आपका मैसेज हो चुका है उसको है ना खोल करके इसमें लगा देना। कैसे खोलना है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका वीडियो दे दिया गया है, वीडियो को बड़ा ना करें इसके लिए आपको क्या कर रहा हूँ, रिमाइंड कर रहा हूँ, बता रहा हूँ। चलिए अगर ये सब लगा रहे हैं, मैग्नेट नहीं मूव कर रहा है, जैसे दिखा दूं आपको, देखिए मैं कितना कोशिश कर रहा हूं तब जाके हार्ड है। मैग्नेट मूव करने में अगर समस्या हो रही है दोस्तों, कुछ नहीं करना है, ये गियर देख सकते हैं, यहाँ पर आपको गियर दिखा दूं, इन गियरों को क्या करनी है, साफ करनी है। किस चीज से, ब्रश से, जो हल्का सा ब्रश होता है ना, मुंह धोने वाला या इस टाइप का ब्रश होता है, उससे काम करें। चलिए तो हो गया। और अगर आपको इसके अलावा भी कुछ प्रॉब्लम है तो ज़रूर कमेंट करें। अगर पूरे पार्ट्स को आप बदल दिए फिर भी काम नहीं कर रहा, सपोज कीजिए इसके पूरे पार्ट्स को बदल दिया फिर भी काम नहीं कर रहा, तब क्या करनी है, कुछ नहीं करनी है, छोटा सा दिमाग लगाना है बस। क्या दिमाग लगाना है कि मान लीजिए इसके पार्ट्स लूज हो गए, जैसे हमारा एज होता है एक कि अंतिम समय आता है तो उस समय हमारा शरीर का अंग ढीला हो जाता है, वो देखते हैं, तो ऐसा ही इसके पार्ट्स ढीले हो जाने के कारण भी ये समस्या आते रहते हैं। चलिए इसका जो आपका टोनर स्प्रिंग ये देख रहे देख रहे हैं, ये भी आपको लगाने की आवश्यकता है। अगर आपका कार्टेज हो, कार्टेज काम नहीं कर रहा तो ये लगाने की, प्रिंट नहीं सही आ रहा तो देख सकते हैं यहाँ पर ये दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसमें हर पॉइंट्स पर इंपॉर्टेंस है, किसी पॉइंट को इग्नोर आप बिल्कुल नहीं कर सकते हैं। ये हो गया। जब रिफिलिंग करते हैं तो देखते हैं कि जो आपका चौला जो ब्लैक कलर का आता है ये, इसे कैसे सही करें। कुछ नहीं, ड्रम बदले, साथ ही साथ आपका जो वाइपर ब्लेड है इसमें टोनर जो होता है जमा हो जाता है। ओके, गार्बेज सेक्शन इसे बोलते हैं। जब भी रिफिलिंग करें इसे साफ कर लें। कैसे खोलना है ये सारे वीडियो में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। अगर आप इंडिविजुअल वीडियो देखना चाहते हैं, मतलब एक एक प्रॉब्लम का, तो वो भी वीडियो इस चैनल पर क्या कर चुके हैं, अपलोड कर चुके हैं। देखते देखिए ड्रम जो हमारा घिस चुका है, इसके कारण बहुत सारी समस्या होता है। तो इन सभी प्रॉब्लम को मैंने सॉल्व कर दिया। और रिमाइंड आपको कर दूं कि जब भी ये कार्टेज का काम करे, बारह कार्टेज या कोई भी हो, तो उसमें एक सूती कपड़ा, न्यूज़पेपर और ये ब्रश वगैरह का प्रयोग करें। ओके, तो आज हमने क्या क्या सीखा, vertical line problem, horizontal line problem. अगर काला आ रहा है, ब्लैक आ रहा है, एकदम प्रिंट नहीं आ रहा है, क्या हो रहा है कि प्रिंट आ रहा है उस पर पाउडर आ जा रहा है ज़्यादा मात्रा में, हल्का प्रिंट आ रहा है, वाइट प्रिंट आ रहा है, वाइट vertical line आ रहा है, पूरा ब्लैक उसका आ रहा है, प्रिंट बैक में आ रहा है, जैसे ये हुआ पेपर इसके पीछे भी ब्लैक आ जा रहा है, उसके ये समस्या को, डॉट्स को, क्लाउड के जैसे जहाँ तक बना रहता है उसकी समस्या, पेपर के बारे में जाने, टोनर के बारे, बारे में जाने, ओके, वाइपर ब्लेड के बारे में जाने, हम लोग लेफ्ट और राइट में अगर क्लाउड जैसा बनता है वो जान गए, पेपर जैम कार्टेज में हो रहा है वो समस्या को निदान किए। इन सभी के बाद अगर हमारा सिलिकॉन ऑयल भी बहुत इंपॉर्टेंट था कि सिलिकॉन ऑयल से भी बहुत सारा कार्य होता है। और आपको गियर साफ जो होता है ये भी बत, मैंने बताया, ये जो गियर है यहाँ साफ होता है किस चीज़ से, ब्रश वगैरह से गियर साफ कर सके कर सकते हैं ताकि आपका प्रिंट साफ आए। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों कि लगभग मैंने इस वीडियो में सभी चीज़ बताया है। अगर किसी चीज़ और किसी फॉल्ट में मिस्टेक हो गया होगा तो उसके लिए सॉरी। अगर मैंने किसी वीडियो में बताया और सही नहीं हो पाया तो उसके लिए भी सॉरी, आप कमेंट कर दें और आपको उसके माध्यम से ज़रूर बताया जाएगा। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय बिहार। सब्सक्राइब कर ले इस चैनल को, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।